फ्रेंड्स, एक बहुत ज्यादा कॉमन वर्ड है जिसका नाम है Multi Tasking. तो ये जो वर्ड है ना, आपने अक्सर हाल ही के दिनों में ना सोशल मीडिया में बहुत ज्यादा सुना होगा। आप हर जगह ओपन कर रहे होंगे सोशल मीडिया ऐप को, इवन फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, and there are so many other apps, Twitter वगैरह हो गया। तो बहुत सारे जो काबिल लोग हैं, जो बहुत सारे बड़े-बड़े एंटरप्रेन्योर्स है, बहुत सारे जो इन्फ्लुएंसर्स है, क्रिएटर्स है, वो एक वर्ड हमेशा बहुत ज्यादा यूज कर रहे हैं जो कि है मल्टीटास्कर होना या फिर Multi Tasking. तो ये क्या है, ये Multi Tasking क्या होता है, मल्टीटास्कर होना क्या होता है और क्या इससे लेना देना है हमारे स्टडी से, तो ये सभी चीज बातें करेंगे इस वीडियो के अंदर, इसीलिए आपको ये वीडियो को एंड तक देखना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल जायसवाल एंड आपका स्वागत करता हूं हमारे इस बेहतरीन से यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है JR Talks. तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है Multi Tasking. अब Multi Tasking होता क्या है, पहली बात तो ये समझ लो, ठीक है। Multi Tasking मतलब होता है कि अगर हम एक साथ एक ही पर्टिकुलर टाइम जोन पे हम अगर बहुत सारे काम कर पाए, बहुत सारे स्किल्स वाले काम कर पाए, तो उसको बोलते हैं Multi Tasking करना, या फिर उस इंसान को हम लोग क्या बोलेंगे, मल्टीटास्कर होना, ठीक है। अब हमारा टॉपिक क्या है, बेसिक तौर पे क्या बोल रहा है मैंने कि multitasking can bring you fast success. मैं क्या बोल रहा हूं कि जो Multi Tasking है ये आपको बहुत जल्दी सक्सेस के रास्ते पे पहुंचा सकता है, या फिर एक इंसान को बहुत ज्यादा सक्सेसफुल बना सकता है, वो भी बहुत जल्दी। तो यहां पे क्या ऐसा चीज है जो जल्दी सक्सेसफुल बना रहा है, क्या ऐसा चीज है जो इंसान सोचता था कि अपने लाइफ में मैं कभी सक्सेसफुल हो पाऊंगा कि नहीं, मेरा तो फ्यूचर डार्क है। वो बोलते हैं ना कहावत, my future dark, ऐसा एक कहावत है ना, एक, एक गाना है वैसा। तो लोग ये बोलते हैं यार, यार मेरा तो फ्यूचर मेरे को बहुत डार्क नजर आता है। हम डिस्कस करते हैं आपस में, जब मैं भी छोटा था तो मुझे ऐसा लगता था कि यार मेरा फ्यूचर डार्क है, लेकिन मैंने अपने आप पे बिलीव किया, मैंने अपने आप पे वर्कआउट किया, मैंने बहुत सारे स्किल्स को अडाप्ट किया और आज मैं जो भी हूं आपके सामने ही हूं, करेक्ट है। तो सेम आप में से भी कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो ये इस वक्त सोचते होंगे कि मेरे फ्यूचर का क्या होगा, क्या मैं एक काबिल इंसान, एक सक्सेसफुल इंसान बन पाऊंगा क्या। तो उसी सवालों का जो समाधान है आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऐसे बताने वाला हूं जो हर स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है जानना। सबसे पहली बात Multi Tasking, ये मैं बार बार रिपीट क्यों कर रहा हूं, क्योंकि आज के डेट में अगर आप एक मल्टीपल टास्क करने वाले व्यक्ति नहीं हो तो कहीं ना कहीं आप बहुत पीछे हो दुनिया से। क्योंकि आज के डेट में लोग के पास टाइम है, ठीक है। पहले के टाइम पे क्या होता था कि हम बहुत ज्यादा क्या करते थे, बहुत अलग-अलग चीजों पे टाइम वेस्ट करते थे, लेकिन आज आप देखोगे there are so many things जिसपे हम टाइम वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अगर उस टाइम वेस्ट करने के बदले हम उसको यूटिलाइज करना सीख गए और अगर करना शुरू किया तो आपको कोई ताकत नहीं रोक सकती जल्दी सक्सेसफुल होने से। और मैं किसकी बात कर रहा हूं, यहां पे हम बात कर रहे हैं इंटरनेट के जमाने का, हम बात कर रहे हैं सोशल मीडिया के जमाने का, हम बात कर रहे हैं मल्टीपल स्किल्स को अडॉप्ट करने का। जी हां दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं, टॉपिक बाय टॉपिक जाएंगे। तो सबसे पहले अगर आप एक स्टूडेंट हो और ये वीडियो हमारा देख रहे हो तो आपको मैं एक यहां पे क्लियर कट बात बता देता हूं। आज 2022 चल रहा है और जमाना जिस प्रकार इतनी तेजी से बदल रहा है ना कि मुझे ऐसा लगता है कि 2030, 40, 50 आते आते ना हर चीज इतनी फास्ट और एक्यूरेट और इतना सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसिंग हो जाएगा ना कि आप बोल नहीं सकते। Plus artificial intelligence, plus इंटरनेट का जमाना, आज बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं जो मिडल जनरेशन के हैं और आज उनको इंटरनेट ठीक से चलाना नहीं आता I guess, ठीक है। लेकिन एक टाइम आएगा कि दुनिया में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं बचेगा जिसको इंटरनेट यूज करना ना आए, लगभग 20 साल के बाद, 15-20 साल के बाद। तो आपको मैं एक चीज बता दूं, आज के डेट में अगर आप ये सोचते हो कि सिर्फ आप अगर पढ़ाई कर लोगे तो और सक्सेस पालोगे, तो ये बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि नामुमकिन है, there are so many career opportunities जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई अगर करते हो, पूरा का पूरा फोकस लगा देते हो अपना, तो डेफिनेटली आप एक सक्सेसफुल इंसान बन सकते हो। जैसे बहुत सारे कोर्सेस ऐसे हैं, अगर आप एक इंजीनियरिंग कर लेते हो अच्छे वेल क्वालिफाइड कॉलेज से, जैसे आईआईटी एनआईटी से कर लेते हो, तो आपको एक बहुत अच्छा कंपनी मिल जाएगा, वहां पे आप जॉब कर सकते हो, अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। आप एमबीए कर, ले, कर लेते हो अगर बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूट जैसे आईआईएम वगैरह से कर लेते हो, तो आप बहुत अच्छे पैकेज में आप कोई कंपनी में काम कर सकते हो, ठीक है ना। आप अगर IAS exam, UPSC exam clear कर लेते हो तो IAS officer, IPS officer, IFS officer बन सकते हो। ये सब में भी स्कोप है, मतलब आपने पढ़ाई किया और सिर्फ पढ़ाई के दम पे आप ऐसे ऐसे नौकरी पा सकते हो। लेकिन मुझे एक बात बताओ, आईएएस की नौकरी किनको मिलती है? हजारों में सिर्फ एक को मिलती है। कौन क्लियर करता है आईएएस एग्जाम? पूरे हजार दस हजार स्टूडेंट्स में से कि कोई एक या दो व्यक्ति ऐसा होगा जो क्लियर करेगा। लेकिन what about the others? बाकी लोग क्या करेंगे? निराश होकर बैठ जाएंगे घर पे और बोलेंगे कि मेरा तो फ्यूचर डार्क है, मैंने अपनी जिंदगी के दो से तीन साल बर्बाद कर दिए, ऐसा बोलेंगे नहीं ना। तो आपको भी बहुत सारे स्किल्स को सीखने पड़ेंगे, आपको भी मल्टीटास्किंग करना पड़ेगा, तभी जाके आप अपना पेट और अपने परिवार का पेट भर सकोगे और एक टाइम के बाद सक्सेसफुल कहलाओगे। तो क्या करना पड़ेगा? तो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई के भरोसे मत रहो, पढ़ाई आपको करना है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट ताकत जो होता है वो एडुकेशन होता है, ये मान लो, ये मैं खुद बोलता हूं। पढ़ाई सबसे जरूरी है, लेकिन पढ़ाई सिर्फ जरूरी नहीं है, पढ़ाई के साथ और भी बहुत सारे स्किल्स को सीखना भी जरूरी है। और इसीलिए ये वीडियो आपको मैं बता रहा हूं, आप लोग का एज कम होगा, जो भी बच्चा ये मेरा वीडियो देख रहा होगा वो यही सोच रहा होगा कि सर ये एज में आप ये सब बातें क्यों बता रहे हो, ये तो बड़े लोग को बताना चाहिए। अरे यार कोई बात नहीं, ये वीडियो पे लिखा तो नहीं है ना कि ये बच्चा, ये वीडियो जो है बच्चा ही देख सकता है फिर बड़ा देख सकता है, कहीं लिखा नहीं है। ये वीडियो हर कोई देख सकता है, अपने पेरेंट्स को भी ये वीडियो दिखाओ यार, ठीक है। ये पेरेंट्स को भी दिखाओ, अपने बड़े भाई बहन को भी दिखाओ, छोटे भाई बहन को भी दिखाओ, ये हर एक व्यक्ति देख सकता है, ताकि उनके अंदर एक आग डेवलप हो कि यार अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, ठीक है। If you have only one source of income ना, तो you are just only one step away from the poverty, correct है। ये डायलॉग आपने सुना होगा, बहुत लोग बोलते हैं, ठीक है। सिर्फ एक सोर्स ऑफ इनकम है या फिर एक, कोई एक ही तरीका है जिससे आप कमा रहे हो कमा रहे हो, या फिर वो एक तरीके को फॉलो कर रहे हो, तो क्या होगा कि अगर वो तरीका ही बंद हो गया। लॉकडाउन जब हुआ था तो बहुत सारे लोगों ने अपनी नौकरी क्यों खो दी, क्योंकि उनके पास वही एक मात्र जरिया था। लेकिन जिनके पास अदर अदर स्किल्स थे वो धीरे धीरे अडाप्ट हो गए और लॉकडाउन के दौरान भी उन्होंने बहुत अच्छे पैसे कमाए। मैं बात कर रहा हूं ऑनलाइन के जमाने की, मैं बात कर रहा हूं इंटरनेट यूज करने वाले लोगों की, मैं बात कर रहा हूं जो वर्क फ्रॉम होम कर सकते थे उनकी, करेक्ट है। या आप भी एग्री करोगे तो वही चीज है। तो आपको सिर्फ स्टडी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना, you have to adapt the multiple skills. Second point क्या बोलता है, मल्टीपल स्किल्स सीखो। अब मल्टीपल स्किल्स बहुत सारे हो सकते हैं, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि कोई व्यक्ति को यूट्यूब भी आना चाहिए, कोई ऐसा व्यक्ति जिसको एफिलिएट मार्केटिंग ही आना चाहिए, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको बाकी चीजें आनी चाहिए। कोई भी चीज, जो भी चीज आपको अच्छा लग रहा है, लेट सपोज आप एक दसवीं के स्टूडेंट हो या फिर एक बारहवीं के स्टूडेंट हो, तो आपको क्या करना है, आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो, बेहतरीन तरीके से कर रहे हो, आपका टारगेट यही है कि आगे जाके मेरे को 98, 95, 80%, 90% निकालना है। नो डाउट अबाउट that, आपका पूरा 90% फोकस आपके पढ़ाई पे होना चाहिए, लेकिन जो 10% जो टाइम है और जो फोकस है वो आपको एक स्किल्स पे लगाना चाहिए। डांस सीखो, सिंगिंग सीखो, क्रिकेट खेलते हो अच्छा तो प्रोफेशनल तरीके से करने की कोशिश करो, ठीक है। स्पोर्ट्स में जाना चाहते हो वो करने की कोशिश करो, रनर बनना चाहते हो, भागा दौड़ी करना चाहते हो वो कर सकते हो, ऑनलाइन चीज में आना चाहते हो, अगर आप यूट्यूब की जर्नी शुरुआत करना चाहते हो तो करो, लेट मत करो। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि आप सक्सेस नहीं होंगे, कभी ना कभी तो होंगे यार। मेहनत करना हमारा काम है, बाकी ऊपर वाला देखता है, बाकी आपका लक जो है ना वो अपने आप आ जाता है। जैसे एक कहावत है कि यार मेरा लक नहीं था इसके लिए मैं सक्सेसफुल नहीं हो पाया। लक कुछ नहीं होता, हार्डवर्क होता है। अगर आप हार्डवर्क और अपॉर्चुनिटी सही मौके पे ना दोनों को मिला दोगे कि अगर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिला है उस वक्त पे आपने हार्डवर्क कर दिया तो आप सक्सेसफुल कहलाओगे और उसी चीज को हम लोग लक बोलेंगे। लेकिन अगर आपको एक अपॉर्चुनिटी मिला था और आपने उस पर हार्डवर्क किया ही नहीं, अरे यार ये तो अपॉर्चुनिटी है मेरे पास कभी भी करेंगे, तो आपने हार्डवर्क किया नहीं, तो आप जो है ना वो चीज को सक्सेसफुल होता हुआ नहीं देखोगे और एक टाइम पे आप बोलोगे यार मैं तो अनलकी हूं, मेरे से होगा नहीं, मेरा नसीब खराब है। ये नसीब वसीब कुछ नहीं होता, आपकी मेहनत होती है दोस्तों, और ये करके देखना डेफिनेटली आपको लगेगा एक ना एक दिन कि यार आपने वो करके दिखाया, ठीक है। तो मल्टीपल स्किल्स अडाप्ट करो। अब मैं ये नहीं बोलूंगा कि स्किल्स कौन कौन से होते हैं, there are so many skills, ढूंढो, अपने आप को पहचानो यार मेरे को कौन सा स्किल अच्छा लगेगा। वैसे कई सारे वीडियो मैंने JR Talks पे भी बनाए हैं जिसमें आपको अलग अलग स्किल्स हम सिखाते हैं। हमारे JR Talks यूट्यूब चैनल पे आप देखोगे ना तो हम यूट्यूब सीरीज लॉन्च कर चुके हैं, एफिलिएट मार्केटिंग सीरीज लॉन्च कर चुके हैं, जिसमें मेरा भाई जो है रोहन सर जो है मेरे छोटे भाई, वो आप लोग को सिखाते हैं बहुत सारी चीज, यूट्यूब रिलेटेड बहुत सारी चीज आपको सिखाते हैं ताकि आप लोग के स्किल्स बढ़े, आप लोग मल्टीपल स्किल्स सीख पाओ। लेकिन आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स नहीं दे रहे हो, इसके लिए मेरे भाई को भी मैंने बोल दिया कि अभी तू वीडियो मत डाल। लेकिन आप लोग अगर वापस बोलोगे तो मैं फिर से लेके आऊंगा मेरे भाई को, क्योंकि उसके पास जो नॉलेज है ऑनलाइन का मुझे लगता नहीं कि मेरे पास भी है, तो आपको वो चीज सिखा रहा है। तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताओ कि क्या आप लोग को और वीडियोस चाहिए रोहन सर के, बहुत सारे अलग अलग फील्ड के, तो मैं डेफिनेटली उनको वापस बुलाऊंगा और आपके लिए वीडियोस बना के दूंगा, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा नहीं कि मैं आपसे चार्ज ले रहा हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप बस देखो तो वो वीडियो को, आपको ऐसा लगेगा कि कुछ नया चीज सीख रहे हो। अगर आप उसके ऊपर फोकस करोगे, ध्यान लगाओगे और थोड़ा सा अपना मेहनत करोगे ना, डेफिनेटली बहुत ज्यादा जल्दी तरीके से आप सीख पाओगे उस सब चीज को, स्किल्स अडाप्ट कर पाओगे, ठीक है। तो मल्टीपल स्किल्स सीखो। अब दूसरा इंपॉर्टेंट चीज है मल्टीपल करियर। ये मैं क्यों बोल रहा हूं, क्या इंसान एक ही करियर बना सकते हैं अपने लाइफ टाइम में? जरूरी नहीं है। वही इंसान, जैसे हम लोग बोलते हैं कि ये बच्चा इंजीनियर है, ठीक है, जरूरी नहीं है ना कि वो बच्चा सिर्फ इंजीनियर ही बन के पूरी जिंदगी भर बिता सकता है। वही बंदा अगर पढ़ाई करता है, दसवीं बारहवीं पढ़ाई करता है, उसके बाद इंजीनियरिंग करता है, तो इंजीनियरिंग करने के बाद क्यों ना बहुत सारे चीज कर पाए। जैसे आप आपके सामने राहुल सर खड़े, मैं बोलूंगा कि मैं इंजीनियर हूं, I know मैं एक ऑटोमोबाइल इंजीनियर हूं, लेकिन मैं बोलूंगा कि मैं एक इंजीनियर हूं, मैं एक टीचर हूं, मैं एक स्पीकर भी हूं, मैं हजारों लोग के सामने खड़ा होकर मैं पब्लिक स्पीक कर सकता हूं, स्पीचेस दे सकता हूं, और मैंने किया भी है बहुत सारे लोगों के सामने, आपके सामने खड़ा होकर करता हूं यार। हमारे JR Tutorials के आठ लाख की फैमिली, आठ लाख के लोग के सामने यहाँ पे मैं बोलता हूँ, ठीक है, तो मैं अपने आप को स्पीकर भी मानता हूं, मैं व्लॉगिंग भी करता हूं तो मैं अपने आप को व्लॉगर भी मानता हूं, भले ही मेरे तीस पैंतीस हजार ही सब्सक्राइबर्स है व्लॉगिंग चैनल पे, लेकिन फिर भी मैं क्या करता हूं, व्लॉगिंग करता हूं, तो मैं अपने आप को व्लॉगर भी मानता हूं। मेरे को यूट्यूब चलाने आता है बहुत अच्छी तरीके से, मैं यूट्यूबर भी बोलता हूं अपने आप को, करेक्ट है। तो मतलब मेरे पास बहुत सारे स्किल्स है, ठीक है, तो मैं उस चीज को अडाप्ट करके अपने लाइफ में इंप्लीमेंट कर सकता हूं और एक सक्सेसफुल इंसान बन सकता हूं, और थोड़ा बहुत हो चुका हूं आप लोग की कृपा के कारण, आप लोग के सपोर्ट के कारण मैं थोड़ा बहुत हो भी चुका हूं, करेक्ट है। लेकिन वो चीज आप लोग क्यों नहीं कर सकते, वो आप लोग भी कर सकते हो कि नहीं? तो you can build your multiple career option also. And nowadays ये बहुत ट्रेंडिंग हो गया है कि लोग सिर्फ एक करियर के ऊपर डिपेंडेंट नहीं होते, वो बहुत सारे स्किल सीख के अलग अलग करियर बनाते हैं। जैसे मेरे बहुत सारे मित्र हैं, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो जॉब भी करते हैं अच्छी जगह पे, मल्टीनेशनल कंपनीज में, बड़ी बड़ी कंपनीज में जॉब भी करते हैं, साइड में स्टॉक ट्रेडिंग करते हैं, ठीक है, स्टॉक मार्केट का काम करते हैं और बहुत अच्छे पैसे अर्न करते हैं। तो एटलीस्ट दो तो पकड़ के रखा है, लेकिन ऐसे बहुत सारे फ्रेंड है जो टीचिंग साइड में करते हैं, जो कहीं ना कहीं साइड में स्टॉक ट्रेडिंग करते हैं, जो कहीं ना कहीं साइड में एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं, जो कहीं ना कहीं साइड में और भी बहुत सारे काम करते हैं। तो देर आर सो मेनी क्या career option is there, and जब आपके पास सो मेनी करियर ऑप्शंस रहेगा तो आपके पास बहुत अच्छा मौका रहेगा कि आप जल्दी सक्सेसफुल बन पाओ, ठीक है। वही हमारा अगला पॉइंट है क्या, कि जॉब अगर आप करते हो, साइड में आप बिजनेस भी करते हो, कोई छोटा मोटा दुकान क्यों नहीं चला रहे हो, बिजनेस मतलब क्या होता है, एक दुकान चलाना या फिर कोई भी अलग अलग तरीके से बिजनेस चलाना या फिर एंटरप्रेन्योरशिप, तो ये भी हो गया। प्लस साइड में आप साइड हसल कर सकते हो। हसल मतलब क्या होता है, अपने गोल्स के ऊपर फोकस करना। जैसे एंटरप्रेन्योर होते हैं, there are so many examples यार, जो चाय बेच के करोड़पति बने, मैं, मैं आप समझ गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूं, ठीक है। तो वो आप भी कर सकते हो कि नहीं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि जाओ साइड में ठेला लगा लो चाय का, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं, लगाना लगा सकते हो, कोई बात नहीं है, लेकिन उस चीज को समझो कि वो ऐसा क्या उसने अलग किया। दुनिया में करोड़ों चाय वाले लोग हैं, लेकिन सब करोड़पति नहीं बने, लेकिन उस इंसान ने कुछ तो ऐसा स्ट्रैटेजी फॉलो किया रहेगा, कुछ तो ऐसा दिमाग लगा रहेगा कि वो इंसान आज मिलियनेयर बन चुका है, करेक्ट है। तो क्या ऐसा स्ट्रेटेजी है उसको समझो, तो you can do lot of things, ये आप कर सकते हो, बस आपके अंदर फोकस होना चाहिए। इससे होगा क्या, if you have a multiple career option, if you have a multiple things ना, तो आपका जो मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम है ना वो भी आ जाएगा। इधर से भी पैसे कमा रहे हो, इधर से भी पैसे कमा रहे हो, इधर से भी पैसे कमा रहे हो, इधर से भी कमा रहे हो। और मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि जो एक ही जगह से कमा रहा है वो गलत है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ एक जगह से जॉब करके कमा रहे हैं या फिर बिजनेस करके कमा रहे हैं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि वो गलत है, लेकिन अगर क्या होगा कि वो चीज बंद पड़ जाए तो आपका दूसरा ऑप्शन था क्या, नहीं था, ठीक है। तो इस चीज के लिए मैं बोल रहा हूं, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि वो खराब है, वो भी अपने जगह हंड्रेड परसेंट सही है, और जो मैं इस वक्त बात बोल रहा हूं ये भी अपने जगह पे सही है, लेकिन ये दोनों अलग अलग बातें हैं। लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि आज के डेट में क्या जरूरी है। हमें मल्टीपल चाहिए, मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम चाहिए कि थोड़ा थोड़ा आए लेकिन बहुत सारी जगह से आए, ताकि अगर किसी एक में भी बाई चांस प्रॉब्लम आ गया तो हम लोग दूसरी जगह से उसको रिकवर कर सकते हैं, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखना। और अर्ली रिटायरमेंट आप ले सकते हो, ये बहुत कम लोग बातें करते हैं, लेकिन अक्सर जो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स है ये बातें करते हैं, मैंने भी सुना है, मेरा भी यही टारगेट है अर्ली रिटायरमेंट, कि अगर आप बहुत अच्छे तरीके से काम करते हो, मल्टीपल करियर अपॉर्चुनिटीज रहेगी तो मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम रहेगी, तो जितना जल्दी हो सके आप पैसे कमाओगे, जितना अच्छे से पैसे कमाए, आपने बहुत अच्छा पैसा जमा कर लिया, अब आप रिटायर हो जाओ चालीस की उम्र में, पैंतालीस पचास की उम्र में। लोग साठ साठ साल तक एक टाइम पे काम करते थे, मेरे फादर आज भी fifty eight year fifty nine year के हो गए, लेकिन वो काम करते हैं क्यों, to support the family, correct है। मेरे फादर आज भी काम करते हैं, ठीक है ना, वो मुझे हेल्प करते हैं, कहीं ना कहीं मेरा जो बहुत सारे लोन मेरे ऊपर है उसको भरने में हेल्प करते हैं, करेक्ट है। समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं। तो फाइनेंशियल बर्डन तो होता ही है, लेकिन अपने आप को इस प्रकार काबिल बनाएंगे कि 40-45 एज आते आते हम हर चीज को इकट्ठा करके रख ले और हमारे पास इतना एफिशिएंट मनी रहे कि एक टाइम तक, एक टाइम के बाद हमको कहीं और काम करने की जरूरत ना पड़े। अब वो पैसे को हम लगाएंगे ऑटो पायलट मोड पे, हम लगाएंगे इन्वेस्टमेंट में, हम लगाएंगे बिजनेस में, ताकि वो हमको पैसा कमा के दे, और इसी को बोलते हैं ऑटो पायलट मोड कि हम लगा देंगे उसको पैसे, अब वो ऑटो पायलट मोड क्या करेगा, हमको पैसा कमा कमा के देगा, हमको कुछ नहीं करना, हमको बस देश दुनिया घूमना है और एंजॉय करना है अपनी बची कुची लाइफ को। और यही सही तरीका मुझे लगता है आज के डेट में जीने का।
ठीक है, खुल के जियो यार, एक ही तो जिंदगी है, ठीक है। लेकिन मैं ये सब क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि आप एक स्टूडेंट हो और आप ये सब चीज अगर अभी से समझ जाएगा, ये बुड्ढे वाली बात है, ये जो बातें बता रहा हूं ना, ये बुड्ढे लोग बात करते हैं हमारा रिटायरमेंट कैसा होगा, ये कैसा होगा, लेकिन मैं आज आपको क्यों बता रहा हूं, इसके पीछे रीजन है कि बड़ा सोचो, दूर का सोचो। अगर आप आज के डेट से सोच लोगे तो हो सकता है कि आपने टारगेट रखा रहेगा कि मुझे रिटायरमेंट तक इतने पैसे जमा करने, इतना मेरा गाड़ी बंगला घर हो, हो सकता है उसका दस गुना ज्यादा आप अचीव करके दिखा सकोगे अपने चालीस पैंतालीस साल के एज के अंदर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा और एक मोटिवेशन मैंने देने की कोशिश की है और यही चीज मैं भी अपने लाइफ में फॉलो करना शुरू किया हूं, ठीक है। और डेफिनेटली जो चीज मैंने सोचा है वो मैं पाके रहूंगा। एंड अगर आप लोग प्यार सपोर्ट और सब चीज बनाए रखोगे तो डेफिनेटली हर चीज मुमकिन हो पाएगा, ठीक है। तो चलो फिर इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं ये पावरफुल वीडियो आपको बहुत ज्यादा पावरफुल बनाने में हेल्प करेगा, ठीक है। चलो आज के लिए इतना। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर से शेयर करना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज शेयर टू एवरीवन और उनको भी बोलो देखने के बाद सिर्फ बंद ना करे, आगे भी शेयर करे। तो please share to everyone. First time आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम जब भी वीडियोस लाएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.